Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र बीए या फिर B.Sc (1st semester में है तो उनका क्या होता है कि जो गृह विज्ञान होम साइंस के छात्र कुछ अपना सिलेबस को चॉइस कर लेते हैं। होम साइंस फर्स्ट सेमेस्टर की बात करने वाला हूँ, फर्स्ट ईयर फर्स्ट सेमेस्टर, ठीक है, फर्स्ट ईयर में हो, फर्स्ट सेमेस्टर में है। और होम साइंस की बात करने वाला हूँ तो होम साइंस जिसने भी ले रखा है तो उनकी बात करने वाला हूँ, होम साइंस गृह विज्ञान, ठीक है। तो उसमें हमारे एमसीक्यू क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसे बहुविकल्पीय क्वेश्चन भी बोला जाता है। तो एग्जाम 2022 में कुछ यूनिवर्सिटी में एमसीक्यू क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो उन यूनिवर्सिटी से कहना, छात्रों से कहना चाहूंगा कि आप हमारे नोट्स को, आप जो हमारी पीडीएफ है एमसीक्यू की, आप उसको डाउनलोड कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, या फिर आप टेलीग्राम पर चले जाइए, टेलीग्राम पर सारे आपको लिंक दिए जा रहे हैं। आप हमारे रिटन एग्जाम से रिलेटेड रिटन एग्जाम को लेकर भी आप उससे तैयारी कर सकते हैं। रिटन एग्जाम को बहुत वहां से कुछ बाहर नहीं जाएगा, मैं आपसे वादा कर सकता हूँ, ठीक है। तो आप किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप अपने एग्जाम में ध्यान से पढ़ के जाइए और आप अपनी तैयारी को हमारी वीडियो द्वारा भी कर सकते हैं। आपने अभी तक हमारे यूट्यूब Paper Hacker को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और दोस्तों को शेयर कर दीजिए, ठीक है। तो गाइज यहाँ हम आपको देखने वाले हैं, अब आपको देखो पहला क्वेश्चन दे रखा है, तो पहले क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे और एक एक क्वेश्चन का आंसर देंगे। और आप पहली बार चैनल पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, ठीक है। तो देखो पहला क्वेश्चन है, गृह विज्ञान किस श्रेणी में आता है। पहला क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है, ऐसा ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि गृह विज्ञान किस श्रेणी में आता है बता दो। तो आप फटाफट क्वेश्चन का आंसर देंगे, ऑप्शन नंबर सी, विज्ञान और कला दोनों में आता है गृह विज्ञान। होम साइंस विज्ञान में भी आता है और कला में भी आता है। ऑप्शन नंबर सी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इसको देखिए, अपना प्रैक्टिस सेट के तौर पर पूरा क्वेश्चन करेंगे। देखो यहाँ कह रहा है गृह विज्ञान का अध्ययन क्षेत्र क्या होता है, आपको बताना है अध्ययन क्षेत्र कौन सा होता है गृह विज्ञान का। तो गृह विज्ञान के अंदर होता है संपूर्ण गृह व्यवस्था, मतलब क्या, संपूर्ण गृह जो घर की जो व्यवस्था होती है उसके बारे में ज्ञान करना या अध्ययन करना गृह विज्ञान के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है गृह विज्ञान का क्षेत्र होता है, गृह विज्ञान कौन सा क्षेत्र होता है बताइए, गृह विज्ञान का कौन सा क्षेत्र होता है सब लोग बताएंगे एक बार। देखिए बिल्कुल ठीक, जिसने भी यह है व्यापक, एक कैसा होता है बेटा, व्यापक क्षेत्र होता है। गृह विज्ञान का महत्व क्या है आपसे पूछा गया है, महत्व क्या है बताइए, गृह विज्ञान क्या महत्व है, आप कह सकते हैं गृह विज्ञान का क्या महत्व है, तो आप कहेंगे बिल्कुल इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा, आप हो गए सैद्धांतिक और व्यवहारिक दोनों हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है, ध्यान से देखेंगे और बेटा वीडियो को लाइक कर देना एक बार, सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं आपसे वादा कर सकता हूँ यहाँ से 85% प्लस मिलेगा। ये वीडियो का पार्ट वन होगा, पार्ट टू को भी मैं ले आऊंगा यदि आप सभी लोग कमेंट करेंगे मुझे कि सर फटाफट करा दो सारे, तो मैं करा दूंगा, ठीक है, पार्ट टू। और या आप हमारे नोट्स को यदि पीडीएफ को डाउनलोड कर लेते हैं, पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। आपको क्या है कि आप नोट्स से पढ़ सकते हैं, वहां आंसर और क्वेश्चन दोनों रखे होंगे, आप आराम से पढ़ सकते हैं, कोई इशू नहीं आने वाला है, ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी आपको। हमारे नोट्स जिसमें हमने दो बुकों से और अपनी तरफ से कुछ क्वेश्चनों को उसमें ऐड किया है, ठीक है, तो मैं सारी वीडियो बनाकर प्रोवाइड कर दूंगा और वैसे भी आपको प्रोवाइड करा दूंगा, कोई दिक्कत है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। देखो यहाँ बोला है गृह विज्ञान महत्वपूर्ण है, तो गृह विज्ञान किसके लिए महत्वपूर्ण है बताइए।
तो आप कहोगे परिवार के सभी सदस्यों के लिए महत्वपूर्ण होती है गृह विज्ञान। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया गृह विज्ञान के तत्व बताइए। तो गृह विज्ञान के देखो तत्व होता है योजना बनाना, नियंत्रण तथा मूल्यांकन करना। ये क्या होता है? ये हमारे गृह विज्ञान के तत्व होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है सदाबहार क्रांति किससे संबंधित होती है? तो सदाबहार जो क्रांति होती है वो बताओ। सदाबहार क्रांति बेटा गेहूं की जो उच्च उपज होती है उससे संबंधित होती है, गेहूं की उच्च उपज से संबंधित होती है, ठीक है, सदाबहार क्रांति। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है हरित क्रांति के जनक कौन है? बहुत ज्यादा पूछा जाता है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, याद रखना। जो हरित क्रांति के जो जनक है वो है एम स्वामीनाथन। ऑप्शन नंबर देखो याद रखना एम स्वामीनाथन, ऐसा आपको याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में कह रहा है राष्ट्रीय पोषण संस्थान के निर्देशक के रूप में किसने कार्य किया? तो आप सभी बताएंगे, इस क्वेश्चन का आंसर होगा कि वो सी गो कह सकते हैं गोपालन ने किया था। राष्ट्रीय जो पोषण संस्थान थी, ठीक है, उसके निर्देशक के रूप में कार्य किया था, ठीक है। राष्ट्रीय पोषण संस्थान के निर्देशक के रूप में किसने कार्य किया था? तो आपको गए सी गोपालन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है सामुदायिक विकास कार्यक्रम को किसने प्रोत्साहित किया? तो आप कहेंगे वो कहा था, वो किया था एस के डे, एस के डे ने किया था। ऑप्शन देखो एस के डे ने किया था, इस तरीके से याद रखेंगे समुदाय विकास कार्यक्रम को या प्रोत्साहित किया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है गीतांजलि के रचयिता कौन है? मोस्ट इंपोर्टेंट है, गीतांजलि के जो रचयिता है वो रविंद्रनाथ टैगोर है, याद रखना रविंद्रनाथ टैगोर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है गीतांजलि के लिए, ठीक है। चलो दूसरी यूनिट में देखो क्या क्या बनेगा हमारे लिए इंपोर्टेंट। दूसरी यूनिट में, दूसरी यूनिट बोल रहा है कि भारत, यह बोला गया है मानव शरीर की सूक्ष्मतम इकाई को क्या कहते हैं? तो मानव शरीर की सूक्ष्मतम इकाई होती है उसको क्या बोला जाता है? तो बेटा उसको कोशिका बोला जाता है। ऑप्शन नंबर ए को लॉक करना। कोशिका की खोज किसने की थी? तो आपको सभी को पता होगा रॉबर्ट हुक ने की थी कोशिका की खोज। ऑप्शन नंबर बी को लॉक करेंगे। माइक्रोसोम और जीन्स पाए जाते हैं, माइक्रोसोम और जीन कहाँ पाए जाते हैं बताइए? वो केंद्रक में पाए जाते हैं बेटा। ऑप्शन नंबर बी को लॉक कर दो फटाक से। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया प्रत्येक मानव कोशिका में कितनी जोड़ी क्रोमोसोम होते हैं? तो प्रत्येक जो मानव कोशिका होती है उसमें कितनी जोड़ी क्रोमोसोम होते हैं? तो आपको तेईस जोड़ी गुणसूत्र होते हैं, क्रोमोसोम को गुणसूत्र बोला जाता है, तो तेईस जोड़ी गुणसूत्र होते हैं। ऑटोसोम कितने होते हैं? तो आपको हो गए बाईस जोड़ी, बाकी एक जोड़ी। यहाँ देखिए, यहाँ बोला गया है कि रक्त परिसंचरण तंत्र के भाग है, तो रक्त परिसंचरण तंत्र के कौन सा भाग है आपको बताना है। तो रक्त परिसंचरण तंत्र का जो भाग है वो है उपरोक्त सभी, धमनी भी होती है, हृदय भी होता है और शिराएं भी होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि हृदय चारों ओर से, देखो कह रहा है हृदय चारों ओर से किससे घिरा रहता है? तो हृदय जो होता है हमारा हार्ट होता है, हृदय से बोला जाता है, वो चारों ओर से घिरा रहता है। तो आप कहोगे उपरोक्त, देखो छठे क्वेश्चन का आंसर रहेगा बेटा हो जाएगा पेरिकार्डियम से। पेरिकार्डियम से क्या होता है? घिरा रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है हृदय का सबसे भीतरी भाग क्या कहलाता है? हृदय का जो सबसे भीतरी भाग जो होता है वो कहलाता है एंडो एंडो क्या होता है? एंडोडार्मी, एंडोडार्मियम, ठीक है। ऑप्शन नंबर जिसने एंडोकार्डियम, सॉरी एंडोकार्डियम कहलाता है अंदर वाला, और पेरिकार्डियम कहलाता है जो चारों ओर घेरा रहता है। हृदय को घेरा वाला जो भाग होता है उसे हम क्या बोलते हैं? जो घेरा रहता है हृदय को वो होता है पेरिकार्डियम, और जो अंदर वाला सबसे भाग होता है वो होता है एंडोकार्डियम, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया मनुष्य का हृदय कितने भागों में विभाजित होता है? तो हृदय को जो होता है वो चार भागों में, दो अलिंद और दो निलय होते हैं, ठीक है, चार भागों में डिवाइड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है जब एक वाहिनियां शुद्ध रक्त ले जाती हैं उन्हें क्या कहते हैं? जब एक वाहिनियां शुद्ध रक्त ले जाती हैं उन्हें धमनी बोला जाता है। ऑप्शन नंबर सी को लॉक कर देना, सॉरी ए को लॉक कर देना। शुद्ध रक्त बहता है धमनी में, किसमें? धमनियों में। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है देखो जो रक्त वाहिनियां अशुद्ध रक्त ले जाती हैं उन्हें क्या बोला जाता है? जो ध्वनियां अशुद्ध रक्त को लेके जाती हैं उनके लिए बेटा सिराएं बोला जाता है। सिराओं में अशुद्ध रक्त बहता है और शुद्ध रक्त धमनी में बहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर में कितना रक्त होता है? तो आपको के पांच से छह लीटर तक होता है, तो पांच से छह लीटर, तो ठीक है, मतलब अधिकतम जो पूछा गया कितना होता है तो पांच से छह लीटर, मतलब छह लीटर कह देंगे, ठीक है। पांच से छह लीटर, यदि छह नहीं होता तो हम पांच लगा देते इसका, ठीक है, तो पांच लगा देते, ठीक है, बात वही है, पांच से छह लीटर होता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त के, यहाँ बोला रहा रक्त के तरल भागों को क्या कहते हैं? रक्त के तरल भागों को क्या कहते हैं? उसे बेटा प्लाज्मा बोला जाता है, रक्त के तरल भाग को। रक्त यहाँ बोला गया। नेक्स्ट, प्लाज्मा में निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटीन मिलता है? तो देखो प्लाज्मा में जो प्रोटीन मिलता है ये सभी प्रोटीन मिलते हैं, ठीक है, ये सभी प्रोटीन मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है मनुष्य के शरीर में लाल रक्त कणिकाएं जो होती हैं आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है? तो बेटा ये आपको बताना, आरबीसी का जो निर्माण होता है वो अस्थि मज्जा में होता है, अस्थि मज्जा में आरबीसी का निर्माण होता है। सर्वदाता कौन सा होता है? सर्वदाता का मतलब होता है सबको दान करने वाला, वो ओ ग्रुप होता है, ब्लड ओ ग्रुप जो सबको दान कर सकता है सर्वदाता। सर्वग्राही कौन होता है? वो होता है बेटा एबी, एबी सबसे ग्रहण कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है टायलिन नामक एंजाइम कहाँ पाया जाता है? टायलिन बताइए कहाँ पाया जाता है? ये लार में पाया जाता है। टायलिन एंजाइम कहाँ पाया जाता है? लार में। मोस्ट इंपोर्टेंट है, टायलिन एंजाइम कहाँ पाया जाता है? लार में। सबसे बड़ी लार ग्रंथि कौन सी है? सबसे बड़ी लार ग्रंथि जो होती है बेटा वो कर्णपूर्व ग्रंथि होती है। कौन सी होती है? कर्ण पूर्व ग्रंथि। ऑप्शन नंबर ए को लॉक करेंगे, सबसे बड़ी लार ग्रंथि होती है। नेक्स्ट होता है निम्न में से कौन सा एंजाइम अमाशय में मिलता है? तो कौन सा एंजाइम अमाशय में मिलता है? तो आप कहेंगे वो मिलता है इनमें से कोई नहीं, अमाशय में कोई नहीं मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है, देखिए इसको देखिएगा, यहाँ बोला गया है औसतन एक स्वस्थ व्यक्ति एक मिनट में कितनी बार सांस लेता है? तो वो लेता है सत्रह से अठारह बार। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, वातावरण में उपस्थित वायु में ऑक्सीजन कितने प्रतिशत होती है? तो वायु में जो होता है ना 79% तो नाइट्रोजन होती है, ठीक है, और उसकी वायु में जो ऑक्सीजन की परसेंटेज की बात की जाए तो आपको पता है वो होती है बेटा 20% ऑक्सीजन होती है, 20%, ठीक है, 20% जो वातावरण वायु होती है उसमें ऑक्सीजन की मात्रा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा श्वसन तंत्र का कार्य है, तो आप बताइए श्वसन तंत्र का कौन सा कार्य है? तो आप कहोगे उपरोक्त सभी श्वसन तंत्र के कार्य होते हैं। यहाँ कह रहा है मानव जीवन के अस्तित्व को बनाए रखना और रक्त में गैसों का अनुपात बनाए रखना और यहाँ बोला है शरीर में ताप का नियंत्रण बनाए रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है श्वसन क्रिया में मुख्य अंग कौन सा होता है? तो श्वसन क्रिया का जो प्रमुख अंग होता है वो क्या होता है? ठीक है, तो आप ये कहेंगे देखो प्रमुख जो होता है वो ये सभी होते हैं। देखो ग्रसनी भी होती है, स्वस्थ यंत्र भी होता है और नासा गुहा भी होता है। जो नाक हम जो बोलते हैं नासा गुहा बोला जाता है इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है मानव के पश्चात भोजन का शोषण किसमें होता है? बताइए। यहाँ सभी लोग चौबीस क्वेश्चन का आप कहेंगे छोटी आंत में इसका शोषण होता है। प्रोटीन जो अवशोष जो प्रोटीन कह सकते हैं पाचन के पश्चात जो भोजन का अवशोषण होता है वो छोटी आंत में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है भोजन के अमाशय से अमाशय में पहुंचने में पहली ही जठर ग्रंथि उस उत्पन्न करने लगती है। मतलब कह रहा है अमाशय में पहुंचने से पहले ही जठर ग्रंथि क्या है रस उत्पन्न करने लगती है। तो वो कौन सा उत्पन्न करने लगती है? तो आपको जो जठर ग्रंथि होती है वो जठर रस को स्रावित करती हैं। ऑप्शन नंबर बी को लॉक करेंगे। यहाँ कह रहा है डब्ल्यू बी सी, जिसे कहते हैं, इसको डब्ल्यू बी सी बोला जाता है, डब्ल्यू बी सी श्वेत रुधिर कणिकाएं का नाम से जाने, एक दूसरा नाम भी होता है जिसे हम ल्यूकोसाइट के नाम से जानते हैं। ठीक है, आरबीसी डब्ल्यूबीसी को हम ल्यूकोसाइट के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है आरबीसी का पूरा नाम क्या होता है? आरबीसी मतलब क्या होता है? रेड ब्लड सेल्स, जिसे कणिकाएं बोलते हैं। ठीक है, कणिकाओं को बोला जाता है रेड ब्लड सेल्स, और यहाँ आपसे हो जाएगा लाल रक्त कणिकाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है क्रोमोसोम के प्रत्येक कोशिका में कितनी जोड़ी होती है? तो तेईस जोड़ी होती हैं। कोशिका के समूह को क्या कहते हैं? ऊतक बोला जाता है बेटा, कोशिका के समूह को ऊतक बोला जाता है। शुद्ध रक्त कहाँ बहता है? तो धमनी में बहता है बेटा। यहाँ कह रहा है हृदय के मध्य परत को क्या कहते हैं? उसे कहते हैं मायोड्रियम, मायोड्रियम कहते हैं, मायोकार्ड सॉरी मायोकार्डियम कहते हैं, मायोनो मायोकार्डियम बोला जाता है मध्य वाली परत को। ठीक है, यहाँ बोला गया मनुष्य का हृदय प्रति मिनट में सत्तर से बहत्तर बार धड़कता है। जब रक्त दाब बढ़ता है तो उसे उच्च रक्तचाप कहते हैं, हाई ब्लड प्रेशर बोला जाता है। यहाँ कह रहा है डॉट डॉट के रक्त परीक्षण तंत्र जो परिसंचरण तंत्र है उसके प्रमुख अंग क्या होता है? हृदय होता है। तो परिसंचरण तंत्र का जो प्रमुख अंग होता है रक्त का, वो होता है बेटा हृदय, हार्ट से बोला जाता है। मनुष्य की सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत होती है जिसे हम लीवर बोलते हैं। अग्न्याशय में डॉट डॉट को नाम हार्मोन स्रावित होता है तो इंसुलिन अग्न्याशय को और लैंगरहैंस की द्वीपिकाएं भी अग्न्याशय से स्रावित होती हैं। दूध की क्रिया, दूध देखो कह रहा है दूध पर क्रिया करने वाला पाचन रस कौन सा है? वो रेनिन होता है। रेनिन क्या है? दूध पर क्रिया कर देता है। हम दूध पीते हैं तो रेनिन एंजाइम पर क्रिया कर देता है, पाचन रेनिन करता है। यहाँ कह रहा है, यहाँ कह रहा है, कह रहा है शुद्ध वायु को ग्रहण करने की क्रिया क्या कहलाती है? क्या कहलाती है? तो आपको प्रश्वसन कहलाती है। प्रश्वसन कहलाती है बेटा शुद्ध वायु को ग्रहण करने की प्रक्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया वायु कह रहा है शुद्ध वायु में ऑक्सीजन 20% होती है और कह रहा है अशुद्ध वायु में ऑक्सीजन 16% होती है। इस बात को याद रखना है, शुद्ध वायु में 20% होगी और अशुद्ध वायु में 16% होगी। तो बोला है स्वर और यंत्र, तो कह रहा है स्वर यंत्र के ऊपर उभरे हुए भाग को क्या कहते हैं, उसे बोलते हैं, ये जो आप देख रहे हैं जो उभरे हुए भाग है उसे थायराइड बोला जाता है, थायराइड ग्रंथि जहां पाई जाती है। यहाँ कह रहा है एक स्वस्थ व्यक्ति एक मिनट में सांस लेता है 17 से 18 बार। अब यूनिट नंबर हम थ्री में पहुंच जाते हैं और यूनिट नंबर थ्री में देखेंगे क्या क्या इंपोर्टेंट है। यहाँ ध्यान से देखेंगे, यहाँ बोला गया है कुपोषण का उपचार संभव है। तो कुपोषण का जो उपचार संभव होता है वो किसमें होता है, एक बार सभी लोग बताएंगे, आपको याद रखेंगे ये होता है संतुलित आहार द्वारा। तो ऑप्शन नंबर ए को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कुपोषण के लिए उत्तरदायी है। तो कुपोषण के लिए बेटा निर्धनता भी, मिलावट भी और अशिक्षा भी, ये सभी क्या होते हैं, ये उत्तरदायी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है दूध अंडा मांस में पाया जाता है। तो दूध अंडा मांस में क्या पाया जाता है, तो आप कहेंगे प्रोटीन पाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर ऊर्जा देने वाले प्रमुख भोज्य पदार्थ कौन से हैं। बेटा अभी तक आपने हमारी पीडीएफ को डाउनलोड नहीं किया है तो पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाके डाउनलोड कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, और दोस्तों को शेयर कर देना है। यहाँ कह रहा है ऊर्जा देने वाले भोज्य पदार्थ कौन से हैं। चौथे क्वेश्चन का आंसर जिसने भी दिया है ऑप्शन नंबर कार्बोहाइड्रेट बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है बी एम आर बढ़ जाता है। तो देखो बी एम आर बढ़ जाता है तो कैसे बढ़ जाता है, तो आप कहेंगे गर्भावस्था में। जब गर्भावस्था होती है उसमें बी एम आर क्या होता है बेटा, बढ़ जाता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है संतुलित आहार का प्रभाव पड़ता है। तो संतुलित आहार का प्रभाव किस पे पड़ता है, तो आप कहोगे ये सभी पे पड़ता है, क्रियाशीलता पर, जलवायु पर, स्वास्थ्य पर। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है पोषक तत्व होते हैं। पोषक तत्व कैसे होते हैं, पोषक तत्व ये सभी होते हैं, जैसे लोहा, वसा और क्लोरीन सभी होते हैं। यहाँ कह रहा है आहार में निम्न में से किसकी उपस्थिति आवश्यक है, तो किसकी उपस्थिति आवश्यक है, तो आपको ये लौह लवण की, ऑप्शन नंबर सी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, विटामिन सी की पूर्ति के लिए आहार है। तो विटामिन सी की पूर्ति के लिए ये सभी आहार होते हैं, एक होता है नींबू और टमाटर और आंवला। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है मनुष्य में वसा किस रूप में पाई जाती है। मनुष्य में जो वसा होती है वो बेटा चर्बी के रूप में पाई जाती है। ऑप्शन नंबर हम डी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला विटामिन डी की प्राप्ति होती है। विटामिन डी की प्राप्ति कहाँ से होती है, तो आप हो गए सूर्य से होती है। ऑप्शन नंबर बी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोलेंगे, देखो यहाँ क्वेश्चन, कैल्शियम का अवशोषण कहाँ होता है, तो कैल्शियम का जो अवशोषण होता है वो छोटी आंत में होता है बेटा। ऑप्शन नंबर बी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, देखिए ध्यान से तेरहवां, यहाँ कह रहा है विटामिन सी की कमी से रोग कौन सा हो जाता है, तो स्कर्वी रोग हो जाता है, सी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है रतौंधी किस विटामिन की कमी से हो जाती है, तो विटामिन ए की कमी से हो जाती है। ऑप्शन नंबर सी को लॉक करेंगे। विटामिन ई की कमी से क्या हो जाता है, तो आप कहोगे ये बांझपन हो जाता है, जो बच्चे नहीं होते हैं, जो महिलाओं को वो हो जाता है विटामिन ई की कमी से।
नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, बच्चों में रिकेट्स जो होता है, सूखा रोग जिसे बोला जाता है, किस विटामिन की कमी से हो जाता है? तो सूखा रोग विटामिन डी की कमी से होता है, ये आप सभी को पता होगा। तो ऑप्शन नंबर हम क्या लगाएंगे बेटा, ए ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिशु में विटामिन बी वन की कमी से होने वाला रोग क्या होता है? उसे वेरी वेरी रोग हो जाता है बी वन की कमी से। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देखो दे रखा है, सोयाबीन में उत्तम क्या होता है? प्रोटीन होता है सबसे ज्यादा सोयाबीन में। विटामिन सी की कमी से क्या हो जाता है? स्कर्वी रोग हो जाता है विटामिन सी की कमी से। अब देखिए यहाँ देखिए, जब प्रोटीन डॉट डॉट के साथ पाया जाता है तो ग्लूकोप्रोटीन बनता है, वो किसके साथ में? तो आप कहोगे कार्बोज जो होता है, कार्बोज जिसे बोलते हैं, कार्बोज के साथ पाया जाता है तो वो ग्लाइकोप्रोटीन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, मछली का तेल डॉट डॉट का अच्छा स्रोत है, तो विटामिन डी का अच्छा स्रोत है मछली का तेल। निम्नलिखित में से कह रहा है, कह रहा है शरीर पर, शरीर पर यहाँ कह रहा है शरीर पर सूर्य की किरणें पड़ने पर विटामिन डी की परिवर्तित हो जाती हैं, तो आप किसमें परिवर्तित हो जाती हैं? जब शरीर पर विटामिन, जब सूर्य की किरणें पड़ती हैं तो किसमें परिवर्तन, तो अब कोलेस्ट्रॉल में परिवर्तन हो जाती हैं, कोलेस्ट्रॉल में, ठीक है, कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रॉल में परिवर्तित हो जाती हैं जब सूर्य की किरण हमारी बॉडी पे पड़ती है, कोलेस्ट्रॉल में परिवर्तित हो जाती है। कह रहा है किस कमी से घेंघा रोग हो जाता है? तो आयोडीन की कमी से घेंघा रोग हो जाता है। शरीर में वसा में क्लोरीन ऊर्जा मिलती है, तो कहोगे नौ किलो कैलोरी मिलती है। कैल, कैल्शियम की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? तो कहोगे ऑस्टियो मलेशिया रोग हो जाता है, ठीक है, ऑस्टियोमलेशिया रोग हो जाता है कैल्शियम की कमी से। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया शरीर में जल संतुलन हेतु आवश्यक खनिज लवण कौन सा है? वो सोडियम होता है। आंखों की सुरक्षा के लिए आवश्यक है विटामिन ए आवश्यक होता है। यहाँ कह रहा है दांतों की, दांतों की देखभाल हेतु बच्चों में तत्व आवश्यक होता है, कैल्शियम आवश्यक होता है। आंवला में पोषक तत्व सबसे ज्यादा पाया जाता है, तो विटामिन सी पाया जाता है। विटामिन ए का सर्वोत्तम साधन है वो है मांस। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है हृदयघात डॉट डॉट की अधिकता से होता है, बसा होता है। यह कह रहा है रतौंधी की कमी से होता है, विटामिन ए होती है रतौंधी की कमी से। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया दालें का सर्वोत्तम साधन कौन सा होता है? प्रोटीन, सबसे प्रो, सबसे ज्यादा प्रोटीन दाल में होता है। कह रहा है एक प्रौढ़ा महिला को ग्राम प्रोटीन आवश्यक है, तो कहोगे पचपन ग्राम प्रोटीन आवश्यक होता है एक प्रौढ़ महिला को। यहाँ कह रहा है एक कह रहा है पीले रंग की सब्जियां तथा फलों में की अधिकता होती है, तो विटामिन ए की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है अंकुरण खाद्य पदार्थों के डॉट डॉट की मात्रा मात्रा बढ़ाता है, तो आप कहोगे थायोमीन बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है सोडियम की प्राप्ति का सबसे सस्ता उत्तम साधन क्या है? तो आप कहोगे वो है नमक। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है पायसीकरण क्रिया डॉट डॉट के पश्चात आवश्यक होती है, तो वसा के कारण होती है पायसीकरण क्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देखेंगे उनतालीसवां क्वेश्चन कह रहा है डॉट डॉट को द्वारा यहाँ देखिए द्वारा पेलाग्रा से बचाया जा सकता है, तो वो होता है नाइसिन के द्वारा पेलाग्रा जो रोग हो जाता है उससे बचाया जा सकता है। लाइपेज डॉट के पश्चात में मतलब पाचन में सहायक होता है, तो वसा के पाचन में जो है लाइपेज एंजाइम बहुत आवश्यक होता है। चौथी यूनिट को देख लेते हैं हम लोग, चौथी यूनिट में क्या दे रखा है, तो देखिए यहाँ देखेंगे हम लोग, पहला क्वेश्चन दे रखा है भोजन का, भोजन को पचाना चाहिए, तो भोजन का पचाना चाहिए किसमें, तो आप जो भोजन का पचाना होता है, ठीक है, पकाचा कह सकते हैं, पकाना, ठीक है, भोजन का पकाना या फिर ठीक है पका, ठीक है पकाना चाहिए, भोजन का पकाना किसमें होता है, तो आपको जो ढककर पकाना चाहिए, तो ऑप्शन यहाँ देखेंगे, ऑप्शन नंबर रहना का और बीस, ठीक है, मैं ध्यान कहीं और था, कोई इशू नहीं है, ध्यान नहीं दिया, चलो इसको देखो, <clears throat> नींद आ रही है मुझे, कोई इशू नहीं है, क्लास को पूरा करते हैं, ठीक है। देखो यहाँ बोला गया भोजन भोजन को पकाना चाहिए, तो आपको ढककर पकाना चाहिए, भोजन को गर्म करना चाहिए, तो भोजन को गर्म किसमें करना चाहिए, तो आपको एक बार गर्म करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हरी सब्जियों को आ, काटना चाहिए, तो हरी सब्जियों को काटने से कैसे चाहिए, आपको धोकर काटना चाहिए, कैसे बेटा, धोकर काटना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है स्ट्यूगल विधि में कौन सा ताप उच्चतम होता है, स्ट्यूगल विधि में कौन सा ताप, तो वो 180 फ़ारेनहाइट सबसे अधिक होता है। यहाँ कह रहा है चावल द्वारा भोजन के दौरान पानी की अधिक मात्रा को फेंकने से फेंकने से हानि होती है, तो बेटा जो फेंकने से हानि होती है वो होती है हमारी किसमें, तो आप कहोगे विटामिन बी की कमी होती है, विटामिन बी जो कम्प्लेक्स होता है उसकी कमी हो जाती है। चावल द्वारा भोजन के दौरान पानी की अधिक मात्रा को हम फेंकते हैं, ठीक है, फेंकने में फेंकने से हानि होती है। पानी जैसे ज़्यादा लगा दिए तो कहते हैं ज़्यादा लग गया तो उसको निकाल के फेंक देते हैं, तो उसमें हमें बी कम्प्लेक्स की कमी हो जाती है। यहाँ कह रहा है पानी पानी डॉट डॉट पर उबलने लगता है, तो आपको सौ डिग्री सेल्सियस या फिर एक सौ बारह फ़ारेनहाइट पर उबलने लगता है। फ़ारेनहाइट एक सौ, दो सौ बीस, दो सौ बारह हो जाएगा, फ़ारेनहाइट दो सौ बारह में और सौ डिग्री सेल्सियस पर पानी क्या उबलने लगता है, ठीक है, इसको याद रखेंगे। यहाँ कहना भुनना विधि से भोजन को सीधे ही संपर्क में रखकर भूना जाता है, तो वो आग की लौ में भूना विधि द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया घुलनशील प्रोटीन और में पाया जाता है, तो आपको के दूध, रक्त, प्लाज्मा, अंडे की सफेदी। यहाँ कह रहा है भोजन को बाष्प द्वारा पकाने में विधि कौन सी होती है, दो विधि होती है। अब यूनिट नंबर हम पांच को देख लेते हैं। ये हमारा पार्ट वन है बेटा, और पार्ट टू को भी हम डालेंगे, आप सभी लोग कमेंट करेंगे तो वीडियो में कि, और हमारे नोट्स को आप डाउनलोड कर लीजिए, मेरे हिसाब से आपको कोई दिक्कत नहीं पड़ेगी। पीडीएफ को डाउनलोड कर लो फटाफट, ना देखने की धार ना कुछ, आप आराम से पीडीएफ को अपने फोन में रख के पढ़ सकते हैं। यहाँ देख लीजिए पहला क्वेश्चन दे रखा है बाल विकास निम्नलिखित का किसका अध्ययन कराता है, तो बाल विकास जो होता है, बाल विकास किसका अध्ययन कराता है बताइए।
गर्भ अवस्था में बालक अवस्था का। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए परम सत्य आंसर होगा, ठीक है, बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इस क्वेश्चन को एक बार सभी लोग देखेंगे। दूसरा क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, बालक के विकास में सहायक क्या होता है? बालक जो होता है उसके विकास में ये सभी देखो अध्यापक भी, माता पिता भी और समाज इनके विकास में आ, क्या होते हैं, सहायक होते हैं। यहाँ देखो, यहाँ बोला गया है पुनर्बलन का सिद्धांत किसने दिया था? तो पुनर्बलन का जो सिद्धांत दिया था वो दिया था मिलर ने। किसने दिया था? मिलर ने बेटा, ये याद रखना, मिलर द्वारा, ठीक है। या फिर आप कह सकते हैं बोलार्ड एम मिलर ने, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी को लॉक करेंगे। मैं और अहम, महा अहम, इन तीन व्यक्तित्व अवस्थाओं को किसने विभाजित किया? तो आप कहेंगे चार का जो ऑप्शन रहने वाला है वो, सॉरी यहाँ चार वाले क्वेश्चन की बात करने वाले हैं, तो जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है सी, ठीक है, फ्राइड हो जाएगा, फ्राइड। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, फ्राइड हो जाएगा, जिसे फ्राइड कहते हैं ना, फ्राइड, जो मैं आह ओह इन तीनों व्यक्तित्व अवस्था में जो विभाजित किया जाता है वो फ्राइड द्वारा किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है प्रसवता अवस्था कौन से वर्ष में होती है? तो आप कहेंगे जो प्रसुद्धा अवस्था होती है वो होती है तेरह से अठारह वर्ष के बीच में। क्या हो रहा है ये, सॉरी पांच से बारह वर्ष के बीच में। ऑप्शन नंबर बी को लॉक करेंगे, पांच से बारह के बीच में। किशोर अवस्था का उम्र कितनी होती है? किशोर अवस्था की होती है बारह, तेरह से अठारह। किशोर अवस्था होती है वो तेरह से अठारह अवस्था होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरलॉक के अनुसार जो सोस कह सकते हैं शैशव अवस्था कौन सी होती है? हरलॉक के अनुसार शैशव अवस्था कौन सी है? तो आप सभी कहेंगे जन्म से दो सप्ते तक, जन्म से दो सप्ते तक जो होती है वो हमारी शैशव अवस्था होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृद्धि एवं विकास दोनों प्रभावित होते हैं। देखो वृद्धि एवं विकास दोनों प्रभावित होते हैं, वो किसमें होते हैं बताइए? वो होता है गर्भावस्था में, दोनों प्रभावित होते हैं, ठीक है, या प्रभावी होते हैं, इस प्रकार से कह सकते हैं, दोनों प्रभावी होते हैं या फिर प्रभाव होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया जन्म के बाद विकास की सबसे अधिक तीव्रता होती है। देखो जन्म के बाद विकास की सबसे अधिक तीव्रता जो होती है वो होती है हमारी प्रथम तीन वर्षों की, प्रथम तीन वर्षों में होती है सबसे अधिक। ऑप्शन नंबर प्रथम तीन वर्षों में, ऑप्शन नंबर ए को लॉक करेंगे। देखो यहाँ आप छठी यूनिट में पहुंच चुके हैं, ध्यान से देखेंगे, छठी यूनिट में पहुंच चुके हैं और छठी यूनिट में देखेंगे पहला क्वेश्चन है, प्रत्येक लिंग कोश में क्रोमोसोम्स के जोड़ों की संख्या कितनी होती है? तो प्रत्येक लिंग जो होते हैं वो तेईस जोड़ी गुणसूत्र होते हैं, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर डी को लॉक करेंगे। यहाँ कह रहा है साधारणतः गर्भधारक होता है, जो गर्भधारणा होता है या गर्भधारण कहते हैं, गर्भधारक जिसे बोला जाता है महिलाओं को, ठीक है। तो गर्भधारण होता है तो आप कहोगे गर्भाशय में होता है बेटा, गर्भधारण तो गर्भाशय में होगा। ऑप्शन नंबर सी को लॉक करेंगे। यहाँ कह रहा है स्त्री कोश को क्या कहते हैं? स्त्री कोश को अंडाणु कहा जाता है, स्त्री कोश को, ठीक है, स्त्री के कोश को क्या कहा जाता है? अंडाणु कहा जाता है। यहाँ देखिए, यहाँ कह रहा है डिंब ग्रंथि की संख्या कितनी होती है? तो डिंब जो ग्रंथि होती है उनकी संख्या दो होती है बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया गर्भ अवस्था में प्रोटीन की मांग बढ़ जाती है, तो कितनी बढ़ जाती है? तो गर्भ शिशु के विकास के लिए, किसके? गर्भ की, देखो कह रहा है यहाँ देखिए ये वाला ऑप्शन नंबर ए को लॉक करिए, गर्भ शिशु के विकास के लिए, ऑप्शन नंबर ए इज़ राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है गर्भावस्था का प्रमुख लक्षण क्या होता है? तो गर्भावस्था का जो प्रमुख लक्षण होता है वो होता है मानसिक धर्म का बंद हो जाना। तो मानसिक धर्म का बंद हो जाना ये क्या होता है, ये क्या होता है, ये गर्भावस्था का प्रमुख लक्षण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होता है, चक्कर आना ये फिर घबराहट होना, ये तो बेकार की बात है, सर दर्द होना, मतलब मानसिक बंद हो गया तो आप समझ लीजिए कि आप प्रेग्नेंट है, कोई इशू नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है, देखो पीड़ादायक मानसिक धर्म का कारण क्या होता है? जब बहुत ज़्यादा पीड़ा के साथ में कोई मानसिक धर्म होता है या फिर कह सकते हैं आपको पीरियड आता है तो ठीक है, तो क्या होता है आपसे सब बहुत ज़्यादा पीड़ा होती है, बहुत ज़्यादा दर्द होता है, तो उस पोजीशन में हम क्या करने वाले, तो किसके कारण होता है, तो उपरोक्त सभी के आपको के रक्तवाहिनता के कारण होता है, ज़्यादा रक्त बहेगा, ठीक है, रक्तहीनता के कारण, और साथ ही साथ हार्मोन स्राव असंतुलित होना, मतलब आपके हार्मोन है वो असंतुलित है, पूरी तरीके से काम नहीं कर रहे हैं, और गर्भ की मांसपेशियों का विकास ठीक से ना होना, आपकी गर्भ की जो मांसपेशियां हैं उनका विकास ठीक से नहीं हुआ है, इस वजह से उसमें दर्द या फिर आप पीड़ादायक मानसिक धर्म के कारण होते हैं। आठवां क्वेश्चन को यहाँ देखेंगे, यहाँ बोला गया है प्रस्तुत का कमरा होना चाहिए, यहाँ कमरा बोला गया है, प्रसूत का कमरा होना चाहिए, तो क्या होना चाहिए, देखिए ये सभी होना चाहिए। ऑप्शन नंबर हम प्रकाश में भी कह सकते हैं, सौस गोल का मुक्त भी होता और हवादार एवं स्वस्थ होना चाहिए। ऑप्शन नंबर डी को लॉक करेंगे। यहाँ देखिए सातवें यूनिट को देख लेते हैं, इसमें आठ यूनिट दे रखी है, मैं आठवें यूनिट को क्लियर करा रहा हूँ। यहाँ देखिए कह रहा है कौन सा टीका तीन रोगों से शिशु की रक्षा करता है, तो कौन सा टीका है जो तीन रोगों से शिशु की रक्षा करता है, वो करता है डीपीटी का टीका, डीपीटी, ऑप्शन नंबर डीपीटी का जो टीका होता है वो। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, देखो पोलिया का टीका सबसे उचित समय है, पोलिया का उचित होता है, पोलिया का टीका वो होता है छह से चार से छह महीने के बीच में, चार से छह महीने के बीच में पोलिया का टीका लगवा लेना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ सबसे उचित होता है ये टाइम, यह कह रहा है दो वर्ष के अंत तक बच्चों को कितने दांत निकल आते हैं। देखो कह रहा है दो वर्ष के अंत तक, दो वर्ष का यदि बच्चा हो जाता है तो कितने दांत निकल आते हैं उसके, ये हमसे पूछा गया। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है बताइए। तो आप कहोगे बीस दांत निकल आते हैं, बताओ बीस दांत निकल आते हैं जब वो बच्चा दो वर्ष का होता है तो, ठीक है। यहाँ कह रहा है स्तनपात छुटाने की प्रक्रिया प्रारंभ कर देनी चाहिए, कितने महीने के बाद में आप बच्चे को दूध नहीं पिलाना चाहिए अपने बच्चे को, तो आपको छह महीने की आयु से, आप छह महीने का यदि बच्चा हो जाता है तो उसको क्या है दूध पिलाने की प्रक्रिया को खत्म कर देना चाहिए कि भाई अब तू दूध नहीं पिएगा, अब रुक जा, थोड़ा कुछ खा पी ले, समझ रहे हो ना, तो वो चीज को। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है, यहाँ देखिए जन्म के समय सामान्य शिशु का भार होता है, जन्म के समय सामान्य शिशु का भार कितना होता है बताओ।
तो वो होता है पाँच से आठ पौंड में नापा जाता है, पौंड में, ठीक है, पाँच से आठ पौंड में होता है बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, साधारण भारतीय बच्चे का जन्म के समय वजन होता है कितना होता है? तो आप सभी कहेंगे 2.7 से लेकर, देखो साधारण भारतीय बच्चे का जो जन्म होता है वजन समय, जब जन्म होगा बच्चे का तो उसमें जो जन्म होता है भारत में जो होता है लगभग में 2.7 से साढ़े तीन किलोग्राम तक होता है, दो किलो से तीन किलोग्राम मान लो, ढाई किलो से साढ़े तीन किलो तक तक बच्चा होता है, मतलब इतना भारत में यहाँ बोला गया। यहाँ बोला है बालकों की शारीरिक विकास में सबसे महत्वपूर्ण क्या है? तो बालकों के विकास में सबसे महत्वपूर्ण होता है पोषण। नेक्स्ट बोला गया बच्चा चलना प्रारंभ करता है, बच्चा कब चलना प्रारंभ करता है? तो आपको छह महीने के छह महीने में बच्चा क्या है चलना प्रारंभ कर देता है। चलो सॉरी छह नहीं ग्यारह महीने में, ग्यारह महीने में जब बच्चा होता है तो वो चलना प्रारंभ कर देता है ग्यारह महीने में, ठीक है, बच्चा चलना प्रारंभ कर देता है ग्यारह महीने में। कह रहा है दूध के दांतों की संख्या, कह रहा है देखो दूध के दांतों की संख्या होती है, दूध के दांत कितने होते हैं? दूध के दांत बीस होते हैं, ठीक है, बीस दांत होते हैं, दूध के दांत बीस होते हैं। यह कह रहा है नवजात शिशु की समानता लंबाई होती है, नवजात शिशु की कितनी लंबाई होती है? आपको के पचास सेंटीमीटर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है बच्चों की वृद्धि को प्रभावित करने वाले तत्व कौन कौन से होते हैं? बच्चों की वृद्धि को प्रभावित करने वाले ये सभी होते हैं, व्यवसाय, वातावरण और वंशानुगत। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है डिंब ग्रंथि की संख्या होती है, डिंब ग्रंथि की संख्या कितनी होती है? दो होती है। यह कह रहा है अनुवंशिक गुणों का निर्धारक निर्धारण होता है, अनुवंशिक गुणों का निर्धारण किसमें? जिम्स में होता है। कह रहा है बालक बालिका का जन्म तथा क्रोमोसोम के सहयोग से बनता है। आप कहोगे बेटा क्रोमो, देखो एक्स याद रखना, एक्स वाई दोनों होगा, ठीक है, तो एक्स और वाई याद रखना दोनों के सहयोग से बनेगा, एक्स से बनेगा और वाई से बनेगा। यदि दोनों ये सहयोग होंगे तब क्या होगा, बालिका का जन्म होगा, ठीक है। हम्म, क्या कह रहा है एक्स तथा वाई क्रोमोसोम के सहयोग से होता है, ठीक है, बालिका का जन्म। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है, यहाँ बोला गया है देखिए डॉट डॉट को द्रव्य भ्रूण की बाहरी आघातों की रक्षा करता है। तो आप वो करो जो देखो जो भ्रूण आपका द्रव्य भ्रूण होता है, ठीक है, जो आघात की रक्षा कौन करता है, वो करता है एमनियोटिक द्रव, ठीक है, एमनियोटिक द्रव करता है। ऑप्शन नंबर हम इसको आंसर दे रखा है सिंपली। और गर्भकालीन विकास की तीन अवस्थाएं कौन कौन सी होती हैं? तो आपको डिंब अवस्था होती है, एक भ्रूण अवस्था होती है, एक गर्भावस्था होती है, तीन अवस्थाएं होती हैं, इनको याद कर लेना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में आता है जन्म पूर्व तीसरे सप्ताह से दूसरे माह के अंत तक की अवस्था कहलाती है, तो वो कहलाती है भ्रूण अवस्था कहलाती है। देखो जन्म पूर्व, जन्म से पहले तीसरे सप्ताह से और दूसरे माह के अंत तक की जो अवस्था कहलाती है वो हमारे भ्रूण अवस्था कहलाती है। दांतों के विकास की नींव गर्भावस्था के तीसरे महीने में ही पड़ जाती है, ठीक है, दांतों का जो विकास होने लगता है वो। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, यहाँ देखिए, जन्म के समय जब एक समान शिशु का भार कितना होता है, तो आपको तीन से साढ़े तीन किलोग्राम तक होता है भाई, ढाई से तीन किलोग्राम भाई टू पॉइंट सेवन से लेकर लगभग में। हम अगर हमारे शरीर में लगभग पेशियां हैं तो आप कहोगे चार सौ पेशियां हैं। बालक यहाँ कह रहा है बालक जो सामाजिक मुस्कान तीन माह में देता है, मतलब कह रहा है तो बच्चा मुस्काने लगता है, मतलब कि हंसने लगता है, वो तीन महीने में हंसने मुस्काने लगता है। कह रहा है जन्म के बाद बालक के प्रथम भाषा कौन सी होती है, तो रोना। जन्म जब होता है तो उसके बाद वो रोना स्टार्ट कर देता है, वो उसकी प्रथम भाषा होती है, ठीक है। अब आठवीं यूनिट में हम देखेंगे क्या क्या है, इसमें देख लीजिएगा। यहाँ बोला गया है छह से नौ, छह से सात वर्ष के बालक कौन से खेलों से अधिक रुचि रखते हैं। जो छह से सात वर्ष के जो बालक होते हैं वो सबसे ज्यादा रुचि रखते हैं कौन से खेल में, तो आप कहोगे सामूहिक खेल में। ऑप्शन नंबर हम बी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, यहाँ बोला गया है बालक के खेलों को कौन सा तत्व प्रभावित करता है। जो बालक खेलते हैं तो उनको कौन सा तत्व प्रभावित करता है, बताइए। कहोगे ये सभी प्रभावित करते हैं, खेलने का समय, वातावरण और आर्थिक स्तर भी। यहाँ कह रहा है कल्पनात्मक खेलों का विकास किस आयु से होता है। जो कल्पनात्मक खेल होते हैं उनका विकास होता है तो कौन सी आयु से होता है, तो आप कहोगे चौथी वर्ष से हो जाता है, कल्पना करने लायक हो जाते हैं वो क्या कर रहे हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया आश्चर्य खेलों में कितने बालक एक साथ खेलते हैं। सॉरी साहचर्य है, साहचर्य, ठीक है, यहाँ आश्चर्य नहीं साहचर्य। साहचर्य खेलों में कितने बालक एक साथ खेलते हैं बताइए। तो जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है दो बालक, बिल्कुल राइट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है बालक के दायित्व विकास को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं, तो आप कहोगे ये सभी होते हैं, वंश, परंपरा, वातावरण और कह सकते हैं हार्मोन्स। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है प्रतिकूल परिस्थितियां बच्चे को बनाती हैं, तो आपको जो प्रतिकूल को परिस्थितियां होती हैं तो बच्चे को क्रोधी बनाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है बालक की शिक्षा में विशेष महत्व क्या होता है, तो बालक की शिक्षा का जो विशेष महत्व होता है वो होता है अभ्यास का। ऑप्शन नंबर हम एक सी को लॉक करेंगे। सभी छात्र पीडीएफ को डाउनलोड कर लेंगे, पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, और हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेंगे। इसका पार्ट टू जरूर देखेंगे क्योंकि पार्ट वन में हमने क्लियर करा दी, पार्ट टू को भी देख लेना क्योंकि आपको अच्छे नंबर से पास होना है तो ठीक है, याद रख लेना। आप नोट्स डाउनलोड कर लेते हैं तो दोनों का हम एक साथ में आपको मिल जाएगा नोट्स में, कुछ हमारी वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, या फिर हमारे नोट्स को आप डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है टेलीग्राम का, टेलीग्राम पर सारे हमने लिंक दे रखे हैं, ऊपर नीचे करके देख लो। यहाँ देखो बोला गया है, कह रहा है किस अवस्था के सामाजिक विकास में यौन विरोध की भावना पाई जाती है, तो बेटा यौन विरोध की जो भावना पाई जाती है वो होती है उत्तर बाल्यावस्था में, ठीक है, उत्तर बाल्यावस्था बोला जाता है, जिसमें कह सकते हैं यौन विरोध की भावना पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाजीकरण की अवस्था कौन सी है? तो समाजीकरण की जो अवस्था होती है वो कौन सी है आपको बताना है। समाजीकरण की कौन सी अवस्था है आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे, बताइए कौन सी है। नवे क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? तो आपको ये सभी होता है, कहेंगे बालक अवस्था होती है और मौखिक अवस्था और कह सकते हैं किशोर अवस्था भी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोलेंगे, यहाँ कह रहा है बालक के, देखो बालक के चरित्र के विकास को प्रभावित करता है, तो बालक का जो चरित्र होता है उसको कौन प्रभावित करता है? तो ऑप्शन नंबर चार आपके दे रखे हैं, तो कहते हैं ये शिक्षक भी करते हैं, उनको प्रभावित करते हैं, और साथ ही साथ विद्यालय और उनके परिवार वाले, ये सभी हो जाएंगे, ठीक है, उनके चरित्र का जो विकास को प्रभावित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, नाखून काटने का व्यवहार बालक में वर्ष में आता है, तो नाखून काटने का तीन से छह वर्ष में उसका नाखून काटने का व्यवहार आ जाता है। नेक्स्ट बारहवां क्वेश्चन है, लास्ट में है, आप देख सकते हैं, और ये काफी इंपोर्टेंट भी रहेगा। यहाँ कह रहा है डॉट डॉट में अंगूठा चूसना समान व्यवहार नहीं माना जाता है। बच्चा कोई अंगूठा चूसता है तो वो कौन से, तो आप कहोगे ये कौन सी अवस्था में, शौर्स अवस्था में। शौर्स अवस्था होता है, छोटा सा बालक होता है, तीन से छः, एक जीरो से जब जन्म से तीन महीने का होता है तो वो अंगूठा चूसता है, तो वही कह रहा है अंगूठा चूसना समान एक व्यवहार नहीं माना जाता है। परंतु यदि अंगूठा चूसना एक आदत के रूप में बन जाए और सौर अवस्था के बाद भी देखा जाए तो उसे क्या कहेंगे, उसे बोलते हैं समन, आ, कह सकते हैं समस्यात्मक व्यवहार माना जाता है। तो उसे समस्यात्मक व्यवहार माना जाता है जब बच्चा छह तीन महीने के बाद में भी अंगूठा चूस रहा है। तो समझ रहे हैं मेरी बात को, तो इसलिए इसको ध्यान से देखना है। तो ये हमारी एक समस्यात्मक व्यवस्था बन जाती है, इस तरीके को ध्यान से देखना है, एक व्यवहार बन जाता है। कैसे लगी वीडियो कमेंट सेक्शन में आप सभी लोग बताएंगे, और पीडीएफ को डाउनलोड कर लेंगे। और आप हमारे यूट्यूब चैनल Paper Hacker पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और BA By Paper Hacker का link डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, जिसका दूसरा चैनल है हमारा, उसको भी सब्सक्राइब कर लेना। Thank you for watching video, bye bye दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ओके।